अलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू माई चैनल एसी की रसोई एंड ब्लॉग आज मैं आप से बिना गहस जलाई हुए बहुत ही स्वाधिस्ट लड्डू की रेस्पी सेयर करने वाली हूँ जो दिखने में भी अच्छे लग रहे हैं और खाने में तो बहुत ही टेस्टी हैं त इसका एक फाइं सा पावडरिय कर लेना है Mixi के जार में डार कर पल्स मोड़ पर चलाएंगे तो इसका ऐक BMI सा पावडरिय तयार हो चुका है यहांतों की साता से मैंने इसको मसल लिया है आप इसमें डाल देंगे काजू का पाउडर जो हमने मेक्सी से बनाकर रखा है इसको चान के डालना है जिससे चान के डालने से एक फैदा होगा जो इसमें बड़े-बड़े चंक्स कुछ रह जाते हैं काजू के वो निकल इनको निकालने के बाद काजू और पनीर को मिक्स कर लेंगे मिक्स कर लिया है मैंने इसको अच्छे से आप डाल देंगे आदा कप इसी हुई चीनी आप इसी हुई चीनी की जगह पर बूरा भी डाल सकते हैं मेरे पास बूरा नहीं था तो मैंने इसमें चीनी कप्रियों कि तो अब इसको भी मिक्स करना है अच्छे से हाथों की सायता से बहुत ही अच्छे से और इजली मिक्स हो जाता है तो इसको मिक्स करना है मिक्स करने के बाद इसमें डाल देंगे आधा कप मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर से मावा की जरूत नहीं पड़ती है मिल्क पाउडर से फ्लेवर के लिए हम आपके वड़ा एसेंस भी डाल सकते हैं इसमें मैंने इलाइची पाउडर डाला है थोड़ा सा अब इसको चम्मच की ठाजता से सारा वेटर एक जगा एक अठा कर लेंगे और हाथों को थोड़ा ग्रीज कर लेंगे बस एक बार ग्रीज करना पड़ता है बार बार करने की जरूत नहीं है एक बार हाथों में हलका सगी लगा को ग्रीज कर लिया है अब यह सारे लड़ू इसी तरीके से जैसे एक लड़ू बहुत ही अच्छे से बनकर तयार हो गया है बहुत ही जल्ली खाने में भी बहुत स्वाधिस्टा तो सारे लड्डू बनकर तयार हो गए हैं आप चाहे तो इनको नारियल के पाउडर से कोट कर सकते हैं जो डेसिकेटिड कोकोरनट पाउडर आता है उससे आप इसको कोट करके रख सकते हैं गार्डिसिंग में या फिर मिल्क पाउडर से पाउडर इससे मैंने इसको कोट कर लिया है अब इसको एक प्लेट में सर्फ कर लेंगे बहुत ही टेस्टी लड्डू बनकर तयार हुए हैं अगर आपको लड्डू का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को सेयर करें लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें यह लड्डू की सारी रेसिपी आप देख सकते हैं सारे लड्डू बनकर डर्डी हो चुके हैं